अस्सलाम अलेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? मैं मिस मुंताज, आपकी अपनी टीचर, आज से मैं आपको उर्दू पढ़ाऊंगी, आपको पता है उर्दू के हुरूफ को क्या कहते हैं? कुरूफ तहजी, और कुरूफ तहजी होते हैं 37, बहुत सारे सैतीर, हम धीरे धीरे पढ़ेंगे, आज हम पढ़ेंगे पहला हुर्फ, अलिफ, ये किस सो लव्ज है अलिफ? अरे ये तो पत्ली सी लाइन है, ये तो उपर से नीचे आओ, नीचे आओ, रोप चाओ, ये क्या बन गया? अलिफ, क्या बना? अलिफ, कैसी आवाज है इसकी? आधा मुझ खोलेंगे, आ, आ, आ से अमी, आ से अबू, आ से अल्ला, आ से अल्मारी, आ से इस्टिरी, अलिफ कैसे लिखते हैं? उपर से नीचे आओ, नीचे आओ, रोख जाओ, नुक्ते से शुरू करेंगे, जब हम लिखना सीखेंगे ना, पिर मैं आपको बताऊंगे, ये बिल्खुल सीधी लकीर होती है, जिसको हम कहते हैं, अलिव, जिसको हम कहते हैं, अलिफ और आपको पता है अलिफ का जो एक पार्टनर होता है वो कौन होता है वो भी अलिफ जैसा ही होता है बिल्कुल अलिफ जैसा लेकिन थोड़ा सत तो चेंज होगा ना उसका फ्रेंड अब उसके फ्रेंड की क्या है एक स्पेशलिटी उसकी स्पेशलिटी है उसके सर पे ताज है और यह है अलिफ मद आ यह कौन सा है अलिफ मद आ और अलिफ मदा के आवास कैसे होगी पूरा मूँ खोलना है आ पूरा मूँ कैसे खोलेंगे आ यह अधा मूँ खोलेंगे तो इसकी आवाद बनेगी आ और इसकी आवाद बनेगी आ अलिफ मदा से आडू अलिफ मदा से आघा, अलिफ मदा से आख, कैसे लिखते हैं अलिफ मदा, उपर से नीछे आओ, फिर नीछे आओ, रूप चाओ, उसके उपर मत बना दो, मत कैसा होता है, बिल्कुल लहर की तरह यूं करके थोड़ा सा नीछे आए, उपर गही नीछे आए, इрах पढ़ा बस उसी तरीके से यह जिडग जैक लाइन जैसे नहीं है ये थोड़ा कर्व है मदद अलिफ मध्या आअ अलिफ महिस ऑ अलिफ अअ मत आ चले बच्चों अब हम सीपते हैं अलिफ की लिखाई अलिफ की लिखाई कैसे करते हैं पहले हम सैमोलीना ट्रे पे करेंगे ये हैं अलिफ अलिफ उपर से नीचे जाओ नीचे जाओ रूप जाओ उपर से नीचे जाओ नीचे जाओ रुक जाओ, उपर से नीचे जाओ, नीचे जाओ, रुक जाओ, आप जरूर ये वाली जो ट्रे है ना, सैमुलेनर ट्रे, ये जरूर यूज की दिएगा लिखने के प्रैक्रिस के लिए, इसे बहुत फन आता है लिखने में, बहुत मज़ा आता है, ठीके, जब ये लिख लें तो बारा से इसे फलैट कर ले, और फिर से लिखें, उपर से नीचे जाओ, नीचे जाओ, रुक जाओ, आप हम लिखेंगे, पेपर पे लेव, और इस पे हम कैसे लिखेंगे अलेव? उपसे नीचे जाओ, नीचे जाओ, रुख चाओ नुक्ते से स्टार्ट किया और बिल्कुल स्ट्रेट लाइन बना दी उपसे नीचे जाओ, नीचे जाओ, रुख चाओ उपर से नीचे जाओ, नीचे जाओ, रुख जाओ अलिफ, अलिफ से अबू, अलिफ से अमी, अलिफ से अंगूर, बड़े मज़ेतार अलिफ से अल्ला, सबसे बड़ा, अलिफ से अमी, अच्छी अच्छी अमी अलिफ से अब्बू, वावा अब्बू, कितने अच्छे अब्बू उमीद करती हूँ आपको अलिफ समझ आ गया होगा अब हम चलते हैं अलिफ मत आ की तरफ, अलिफ मत आ चले बच्चों, अब हम आते हैं दूसे हुस की तरफ, जो कह है अलिफ मत आ इसके लिए आपको बताया था ना मैंने कैसे बोलना है मुझ को पूरा खोलना है आ, अलिफ मद, आ बिल्कुल अलिफ की तरहा उपर से नीचे जाएं नीचे जाएं, रूप जाएं और मद बना दे ऐसे मद बनाना है चले हम हम प्रैक्टिस करते हैं उपर से नीचे यूँ और यूँ यूँ करके नीचे आए, थोड़ा सा उपर गए, फिर नीचे आए यहां से ऐसे गए, फिर नीचे आए अपर असे बहुत बार हमें मस करनी पड़ेगी मत की तो, तब भी तो आएगा लिखना इतना तो मुश्किल नहीं है यह लेकिन थोड़ा सा ट्रिकी है अब ट्रिकी चीज़ें तो बच्चे जल्दी से सीख जाते हैं है ना भाई अब आप लोग इसकी बहुत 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 दफामश करेंगे सिर्फ मत की जब मत लिखना आजाएगा तो अलिफ तो हमें पहले से लिखना आता है फिर हमें क्या लिखना आजाएगा अलिफ मत आ उपर से नीचे जाएं नीचे जाएं रुक जाएं उसके उपर मत बना दें मत को हम ताज भी कह सकते हैं अलिफ मत आ अलिफ मत आ से आरा अलिफ मदा से आड़ू, खाते हैं आप आड़ू, मज़े मज़े का अलिफ मदा से आम, अलिफ मदा, अलिफ मदा अब हम अलिफ मदा को सीखेंगे पेपर पे, देखते हैं कि अलिफ मदा लिखते हैं अलिफ मदा, अलिफ मदा, अरे ये तो बिल्कुन अलिफ जैसा है लगा है, डॉट पे पैन रखेंगे, ये तो मेरे पास पैन है ना, आपके पास तो क्या होगा, ख्रेयोन होगा, मैं ये वर्कशीट भी इसके साथ अटेच करूँगी, वर्कशीट निकाल के, आप उस पे प्रैक्टिस करेंगे, उपर से नीचे आए, नीचे आए, रुप जा और ये मद बना दें, मद की प्रैक्टिस तो हमने सेमिली ना ट्रे पे बहुत दफा कर ली है, है ना, उस पर से नीचे आए, नीचे आए, रुप जाए, और मद बना दें, अलिफ मदा की आवास कैसी थी, आ, पूरा मूँ खोल के, अलिफ मदा से, आडू, अलिफ मदा से, ठीके बच्चों, आज हमने अलिफ और अलिफ मदा से, क्या से थी हमने, अलिफ से खा और अलिफ मदा से, हमने ये दोनों वर्च सीखे और उमीद करती हूं कि आपको समझ आए होंगे, मजीद कोई वर्कशीट चाहिए हो, इसकी मजीद प्रैक्टिस के लिए, तो दू कॉम I will provide you, tata, bye bye